महेंद्र गड़ जिले के कनीना में उन्हानी के पास भीशन सड़क हादसे में छे बच्चों की मौत हो गई जिल पब्लिक स्कूल की बस बच्चों को लेकर स्कूल जा रही थी और बस ड्राइवर ने शराब पी हुई थी जिसके बाद ओवर टेक करते समय बस पेड से टकरा कर पलट गई इस हादसे में बस में बैठे बच्चे घायल हो गए हाथसे में घायल बच्चों को लोगो द्वारा और कुछ को एम्बुलेंस द्वारा हॉस्पिटल पहुंकाया गया बस चालक को मौके से काबू कर पुलिस के हवाले किया गया जिसके बाद पुलिस द्वारा बस चालक का मेडिकल कराया गया ड्राइवर ने शराब का सेवन किया हुआ था शराब के नशे में चालक बस चला रहा था पुलिस अधिक्षक अर्श वर्मा के दिशा निर्देशों में मामले में कारवाई के लिए C.I.E. महिंदरगण, साइबर सेल और थाना शहर कनीना की टीमों का गठन किया गया पुलिस ने बस चालक धरमेंदर वासी सहलं को गिरफथार कर लिया इसके बाद टीमों ने छापा मारी करते हुए स्कूल प्रिंसिपल देर्दिवासी कनीना को भी गिरफथार कर लिया पुलिस द्वारा आरोपितों से पूछताच की जा रही है हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस अधीकशक अर्श वर्मा घटनास्थल पर पहुँच कर जायजा लिया इस दौरान डियस्पी मोहिंदर सिंग और डियस्पी हरदीब सिंग भी मौजूद रहे इस पी ने मौके पर स्थिति का जायजा लेकर अधिकारियों को निर्देश दिये की मामले में जल्द से जल्द काररवाई करें और आरोपितों के खिलाफ सخت काररवाई की जाए इसके बाद S.P. ने हादसे में मृतक बच्चों के परिजनों से मुलाकात की और आश्वासन दिया कि आरोपितों के खिलाफ सक्त से सक्त काररवाई की जाएगी दक्षिन रेंज आईजी राजेंद्र कुमार भी कनीना पहुंचे और घटना स्थल का दौरा किया आईजी ने कहा कि मामले की बारीकी से जाँच कर आरोपितों के खिलाफ कड़ी काररवाई की जाए पुलिस ने आरोपितों के खिलाफ संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज कर काररवाई शुरू कर दी